आज भारत में एक बहुत बड़े फेस्टिवल जैसा मोहल बना हुआ है क्योंकि होकी ने भारत को यानि 41 येर्ज के बाद में भारत को मेडिन दिलाया है मैं पूरी होकी टीम को मेरी और से हर्दी खर्दी शुब कामना देना चाहूंगा तिलंगाना की भारत जित्ता पार्टी की ओर से साथी साथ आज तिलंगाना में स्पोट्स की क्या परिसिति है अगर हम स्पोट्स कॉंप्लेश देखेंगे तो पूरे स्टेडियम देखींगे तो एक कमर्शनल कॉम्प्रेस बन चुके है यानि तिलंगाना में स्पोर्ट के प्रति कोई भी दिल्चस्पी तिलंगाना के मुख्य मंत्री को नहीं है जब से तिलंगाना में नहीं सरकार बनी है टियारेस की यानि साथ साल से स्पोर्ट के प्रति जो फंड रिलीज किया जाता है वो फंड भी खर्श नहीं किया जाता है यह दुर्बाकी की बात है जो स्पोर्ट मिनिस्टर है अभी वो एक्साइज मिनिस्टर भी है सिर्फ एक्साइज के उपर उनका ध्यान जादा होता है जो कमिशन के उपर उनका ध् medal ला रहा है या नहीं ला रहा है उनके उपर को इनका ध्यान नहीं रहता अगर कोई medal ला रहा है तो उनको प्रस्वान भी नहीं रहता आज जितने भी जो coach just Hey वेज़्लिंगずять watch both single coach s हुए जिए सभी लोग आज धरने को यह पूछना चाहूंगा कि ओलंपिक जो दो मिडल जीतने में पहली महला का खिताब जीतने वाली पीवी सिंदु आज तेलंगाना में पीवी सिंदु को क्या किया तेलंगाना में मुख्यमंत्री जी द्वारा क्या किया है मैं पूछना चाहूंगा आज तेलंगाना का ब्रैंड अमजटर आप पाकिस्तान की भव को बनाते हैं सानिया मिर्जा को बनाते हैं तो पीवी सिंदू को क्यों तेलंगाना का ब्रैंड अमजटर नहीं बना जाता मैं तेलंगाना के मुख्य मंत्र को के मुख्य मंत्र जी आप थोड़ा राजनीती के प्रति ना सोच कर कि हमारी तिलंगाना की बेटी है और तिलंगाना का ब्रैंड आपमसेटर पीवी सिंदु को बनाए ऐसी विचारधारा रखकर आप पीवी सिंदु को तुरन तेलंगाना का ब्रैंड आपमसेटर पनाए साथी साथ आज सचीन तेंडुकर हो या धोनी हो ये भी छोटी-छोटी बस्तियों से खेल कर आज भारत का नाम उचा करें आज बस्तियों में क्या परसिती है आप स्पोर्ट्स मिट्रल नहीं देते आप स्टेडियों में कोई डॉलप नहीं करते आप बस्ती-बस्ती जो हर गौवर्रमेंट जो स्पोर्ट्स मिट्रल देती ती एवरी यर वो भी आप नहीं देते मुख्यमंतर जी स्पोर्ट्स के प्रती आपका अलग से बजट होना चाहिए और अलग से ध्यान होना चाहिए तो हमारे तेलंगाने से भी बहुत अच्छे अच्छे स्पोर्स में निकलेंगे यह मैं सोचता हूँ